यूपी के जनपद अयोध्या से खबर आ रही है। हम आपको बताते चलें, जनपद अयोध्या कोतवाली चौकी रायगंज क्षेत्र हलकारा पुरवा के रहने वाले जगबीर कोरी को लगातार धमकियाँ मिल रही हैं। उनको धमकी दी जा रही है कि तुम मुस्लिम धर्म अपना लो, नहीं तो तुम्हारा सिर कलम कर दिया जाएगा। पूरा मामला क्या है, आइए हम उस पर एक नजर डालते हैं। जगबीर कोरी ने मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए बताया कि उनकी शादी आज के पाँच साल पहले हुई थी। पति पत्नी के रूप में दोनों लोग आपस में रहते थे। जगबीर कोरी को दो बच्चे भी हैं। जब पत्नी अपने दोनों बच्चों को लेकर मायके गई तो वहाँ पर उन बच्चों का खतना करवा दिया। जब यह बात जगबीर कोरी को पता चली तो उसे मालूम हुआ कि जिस लड़की के साथ उसने शादी की है वह मुसलमान है, जिसके चलते जगबीर कोरी ने अपनी पूरी बात मीडिया कर्मियों के सामने बताई। उन्होंने बताया कि मुझसे झूठ बोलकर शादी कराई गई। बाद में जब बच्चों का खतना हुआ तब मुझे मालूम पड़ा यह लड़की मुस्लिम बिरादरी की है। जगबीर कोरी का यह भी कहना है, लड़की पक्ष वाले हम पर दबाव डाल रहे हैं कि तुम मुस्लिम धर्म अपना लो, नहीं तो तुम्हारा सिर कलम कर दिया जाएगा। इस मामले को लेकर अयोध्या के महंत स्वामी परमहंस दास ने इसकी कड़ी निंदा की है और उन्होंने सरकार से मांग की है कि इस मामले को गंभीरता से लिया जाए और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्यवाही की जाए। और इस मामले को लेकर पीड़ित ने अयोध्या कोतवाली में तहरीर भी दी है।
से एक बहुत गंभीर मामला सामने आया है। अयोध्या में एक हलकारा का पुरवा है, वहाँ हमारे एक दलित हैं जगबीर। जगबीर ने जो है शादी किया तो जो लड़की थी वो पूजा अपने को बताती थी और इनके बच्चे भी हो गए। बाद में उसने जो है तो बच्चों का खतना करा दिया और उसके परिवार के लोग आ गए, इनको मारे पीटे, इनका धन लूट के ले गए और इनका सर कलम करने की बराबर धमकी दे रहे हैं। पता लगा कि जो पूजा बताने वाली लड़की थी वह पूजा नहीं, वो हसीना बानो थी। और ये गजवा ए हिंद का एक नया तरीका, एक नया जिहाद, हिंदुओं को नस्त नाबूद करने का एक नया तरीका जो है तो खोजा गया है। इसलिए अभी तक तो लोग सुनते थे कि खाने पीने की चीजों में ये लोग जो है तो थूक देते थे, गंदगी डाल देते थे बेधर्म करने के लिए। अभी तक जमीन जिहाद, लव जिहाद और फिल्म जिहाद, तमाम तरह का चिकित्सा जिहाद, लेकिन एक ये नए तरह का जिहाद सामने आ गया है गजवा हिंद के लिए। इसलिए मैं शासन प्रशासन से मांग करता हूं, केंद्र सरकार और स्टेट गवर्नमेंट से, कि इस तरह की जो घटनाएँ हैं इनकी, इन पर जो है इनकी पुनरावृत्ति ना हो, इन पर रोक लगे और ऐसा कानून बनाया जाए कि जो लोग लव जिहाद कर रहे हैं और सामूहिक बलात्कार करके और बच्चियों की हत्या कर रहे हैं, उनको 24 घंटे के अंदर सुनवाई करके चौराहे पर फांसी दी जाए, ताकि लोगों में भय हो।
अब अगर कोई गरीब घर की बेटी है तो कोर्ट कचहरी का चक्कर काटते काटते माता पिता थक जाते हैं, वो शांत होकर बैठ जाते हैं। उस बेटी को इंसाफ मिलने में बरसों लग जाता है। इसलिए देश की रक्षा के लिए, संस्कृति की रक्षा के लिए, संविधान की रक्षा के लिए और महिलाओं के सम्मान की रक्षा के लिए आवश्यक है कि अब सख्त से सख्त ऐसा कानून बनाया जाए जिससे पूर्ण रूप से धर्मांतरण पर रोक हो, जिहाद पर रोक हो और जिनके पूर्वज हिंदू थे उनको घर वापसी करने के लिए सरकार छूट दे और उनकी सुरक्षा की जिम्मेवारी ले, उनके रोजगार की जिम्मेवारी ले। और मैं गारंटी लेता हूं कि जितने भी ईसाई और मुस्लिम हैं, एक भी कोई ऐसा नहीं बता सकता है कि जिसके पूर्वज कभी भी हिंदू न रहे हों और उनको हिंदू बनाया गया हो। लेकिन 100% मैं बता सकता हूं, भारत में जितने ईसाई और मुस्लिम हैं सब कन्वर्टेड हैं, सब हिंदुओं से जो है किसी तरह से ये षड्यंत्र करके, ये लोग लोभ लालच दे करके या डरा करके, धमका करके हिंदुओं को कहीं ईसाई बनाया जा रहा है, कहीं मुसलमान बनाया जा रहा है, कहीं बहन बेटियों की हत्या की जा रही है और कहीं सर काटने की धमकी दी जा रही है। ये लगातार जो घटनाएं घट रही हैं, हम संविधान के दायरे में थे, हैं और रहेंगे, लेकिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि अगर परिवार पर हमला हो तो आप कानून हाथ में ले सकते हैं। हम साधु संत हैं, हमारे लिए वसुधैव कुटुंबकम, पूरी पृथ्वी अपना परिवार है, इसलिए कानून को हाथ में न लेना पड़े, उसके लिए ऐसा कानून बनाया जाए।